खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
लोकसभा चुनाव में आज पहले चरण का मतदान हो रहा है और इसी क्रम में पश्चिमी उत्तर प्रदेश की वो आठ सीटें भी शामिल हैं जहां पर कई सीटों पर महामुकाबला है और ऐसा ही एक महामुकाबला है मुजफ्फरनगर सीट पर, जहां पर बीजेपी की तरफ से मौजूदा सांसद पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान मैदान में है, तो दूसरी तरफ राष्ट्रीय लोकदल से चौधरी अजीत सिंह है। बालियान जी, आज डी डे आ गया, फाइनल डे आ गया, आज जनता आपकी किस्मत ईवीएम में कैद कर देगी।
जी हाँ, बड़ा देखिए चुनाव तो चुनाव है, वो किसी के सामने हो। 2014 में मेरे याद है ऐसा ही लगता था, दो हज़ार उपचुनाव हुआ, मैंने खुद लड़ा एक तरह से, या फिर 2017 के चुनाव थे। देखिए चुनाव तो चुनाव है, मुकाबला बड़ा हो या छोटा हो, सामने कोई हो ना हो, स्वाभाविक रूप से एक तनाव और वो बातें तो रहती हैं कि क्या होगा पूरा दिन।
टेंशन तो रहती है, जाहिर सी बात है कि पांच साल का लेखा जोखा जो है उसका आज हिसाब करेगी जनता जनार्दन। लेकिन जब ऐसे में अगर व्यक्तित्व इतना बड़ा सामने आ जाए चौधरी अजीत सिंह जैसा, और खासकर जब जाटों की बात होती है तो टेंशन बढ़ जाती है।
देखिए टेंशन नहीं, अपने आप को सिद्ध करने की भी बात है। हम जिस राजनीति में हैं, पाँच साल अगर काम किया है और अपने लोगों के बीच रहे हैं तो एक दबाव रहता है स्वाभाविक रूप से। वो दबाव आपकी पार्टी भी देखती है, आपका कार्यकर्ता भी देखता है, दूसरी तरफ का या जो दूसरे समुदाय का है, सबकी अपेक्षाएं होती हैं। और सच बात यह है कि बहुत बड़े नेता हैं चौधरी साहब, और आ, कह सकते हैं कि जब अगर वे चुनाव भी हारे तो भी उन्हें कोई चुनौती उनके अपने लोगों में नहीं दे पाए जिस समुदाय से मैं भी हूँ। तो ये बड़ी बात है कि शायद पहली बार उन्हें चुनौती मिल रही है। ये भी इतिहास है, कई बार इतिहास बनता है, ऐसी कोई बात नहीं, समय है परिवर्तनशील है। नई जो लोग आ रहे हैं वो परिवारवाद के पक्ष में नहीं है। मैंने देखा है जो नई पीढ़ी है वो परिवारवाद को इतना नहीं मानती, कहीं ना कहीं उनमें काम के प्रति या राष्ट्र के प्रति और बातों में रहते हैं। जो हमारी पुरानी पीढ़ी थी वो कहीं ना कहीं परिवारवाद से चिपकी रही, ये बात सच है।
ऐसे में एक और बड़ी तेजी के साथ में जुमला जो है वो आपके मुजफ्फरनगर में चल रहा है, वो है सह अक्षर को लेकर कि आज तक चौधरी अजीत सिंह को जो भी हरा पाया है, एक बार सोमपाल शास्त्री बागपत में, दूसरी बार सत्यपाल सिंह, दोनों सह अक्षर थे, से उनके नाम शुरू होते थे, और अब संजीव बालियान है। इसको भी एक इत्तेफाक देखा जाए या लगता है कि जो दस्तूर था वो दस्तूर आगे जारी रहेगा?
देखिए ये तो इत्तेफाक ही कहेंगे, क्योंकि सोमपाल शास्त्री सोम दूसरी बार आ रहे थे उनसे, मेरे अच्छे थे, दूसरी बार नहीं एक बार और आ रहे हैं।